Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Mayuri Rani. आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Mayuri Rani में स्वागत है। चलिए आज फिर हम लोग daily use sentences करेंगे कि अपने लाइफ में, डेली लाइफ में हम English स्पीक कैसे करेंगे, छोटे-छोटे शब्द, छोटे-छोटे वाक्य को हम English में कैसे बोल सकते हैं और सामने वाले के सामने हम अपना इम्प्रेशन कैसे अच्छा कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, आपका पसंदीदा खाना क्या है? ओके, आपका पसंदीदा खाना क्या है? जैसे कभी भी हम लोग एक दूसरे से मिलते हैं तो कभी हम लोग ये पूछते ही हैं किसी से कि आपका पसंदीदा खाना क्या है, आप, आपको खाने में क्या पसंद है। ओके, ऐसा कुछ तो पूछते हैं। तो इसको हम लोग English में कैसे कहेंगे, ठीक है ना? What's your favourite food, what's your favourite food. तो जब भी अगर आपको ये पूछना होगा कि आपका पसंदीदा खाना क्या है, आपको क्या खाने में अच्छा लगता है, तो आप उसको English में कैसे कहेंगे? What's your favourite food, what's your favourite food. Okay, now second is, क्या कोई खास बात है? क्या कोई खास बात है? अगर आपको कोई इनविटेशन दे रहा है या फिर कोई बहुत खुश है, ठीक है ना, बहुत अच्छा है, तो आपको उसको देख के बोले कि क्या कोई खास बात है यार, आज बड़ा खुश हो, आज कुछ खास है क्या आज? जैसे आप मान लीजिए कि आप न्यू ड्रेस पहने हैं और सामने किसी के पास जाते हैं तो सामने दे और खुश भी है, तो सामने वाला आपसे हमेशा पूछेगा क्या बात है यार, आज तो बहुत खुश लग रहे हो, क्या कोई खास बात है, ठीक है ना। तो आप इसको English में कैसे बोलिएगा? Is there anything special, is there anything special. Okay, कैसे इसको English में स्पीक कीजिएगा? Is there anything special, ठीक है ना। जब भी आप कभी आपको पूछना होगा तो आपको इसे English में बोलिएगा, is there anything special. Okay, next है हमारा, आपने क्या कहा? आपने क्या कहा? कभी कोई आपसे सामने वाला बोलता है लेकिन आप किसी काम में बिजी रहते हैं तो आप उसकी बात को ध्यान नहीं दे पाते या फिर आप उसकी आवाज़ को सुन नहीं पाते, तो आप उसको फिर से क्या बोलेंगे? What did you से। इसको कैसे बोलिएगा? What did you से। जैसे मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया, हाँ, what did you say, what did you say. Okay, next हमारा फोर, मुझ पर एक एहसान करो। आप किसी अपने फ्रेंड्स के पास गए हैं और आप उससे कुछ मदद मांगना चाहते हैं, ठीक है ना, कुछ एहसान मांगना चाहते हैं, तो आप उससे क्या बोल सकते हैं हिंदी में? अगर आप कहते हैं मुझ पर एक एहसान करो, मुझ पर एक एहसान करो, तो इसको English में कैसे कहेंगे? Do me a favour, do me a favour. क्या कहेंगे? Do me a favour, मेरे लिए एक फेवर कर दो ना यार, प्लीज़ मेरा ये काम कर दो ना, प्लीज़ मेरे पे एक एहसान कर दो। तो इसको English में हम लोग बोलते हैं do me a favour, do me a favour.
नेक्स्ट है, आप सीख जाओगे, आप सीख जाओगे। आप जो भी कुछ सीख रहे हैं, जैसे कि आप इस वीडियो से English सीख रहे हैं तो आप सीख जाओगे, एक दिन आप पक्का सीखोगे। ओके, तो उसको क्या बोले, you will learn, you will learn, you will learn. Okay, next है हमारा फोन बज रहा है, फोन बज रहा है। फोन हमारा बजता है ना, मान लीजिए आप किसी काम में बिजी हैं या कहीं बाहर गए हुए हैं, ठीक है ना, तो अगर आपके घर में कोई और है, आपका फ़ोन आपके पास नहीं है और किसी और को सुनाई दे रहा है, ठीक है, तो वो जब भी अगर आपके किसी और का फ़ोन आपके पास है और वो बंदा आपके पास है ही नहीं, कहीं बाहर में है, बगीचे में है या छत पे है, फ्लोर में, कहीं भी है, तो आप उनको English में क्या बोलेंगे? The phone is ringing, the phone is ringing. Okay, क्या कहेंगे? फ़ोन बज रहा है, the phone is ringing, the phone is ringing. Okay, next है सेवन, दुकान किस समय खुलती है? दुकान किस समय खुलती है? ठीक है ना, हम अगर दुकान में, कोई दुकान में गए सुबह मॉर्निंग के टाइम में, हमें कुछ अर्जेंट सामान लेना है, ठीक है ना, या फिर वो दुकान का मालिक आपको रास्ते में दिख गया, वो दुकान बंद है, तो आप उससे पूछ सकते हैं दुकान किस समय खुलती है, ठीक है ना। ये जनरल शब्द है, ये जनरल वाक्य है, ये हम लोग कभी भी किसी से बोल सकते हैं, दुकान वाले से या दुकान के बारे में किसी से भी पूछ सकते हैं। तो जब हम लोग ये लाइन बोलते हैं कि दुकान किस समय खुलती है, तो इसको हम लोग English में कैसे कहेंगे? What time does the shop open, ठीक है ना, इसको कैसे बोलेंगे? What time does the shop open. फिर से हम रिपीट करते हैं, What time does the shop open? Okay, what time does the shop open? Okay, इसको आप English में इस तरह कह सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा पार्टी शुरू करते हैं, पार्टी शुरू करते हैं, ठीक है ना। कभी कोई आपको पार्टी दे रहा है, आपके फ्रेंड ये सब, आप लोग सब गए हैं और वहाँ पार्टी करना चाह रहे हैं, तो वहाँ पे किसी का वेट करते हैं, ठीक है ना। और अगर वेट करते समय जो जिनका आप वेट कर रहे हैं वो अगर सामने आ गए तो हम लोग करते हैं ना, चलो भाई अब पार्टी शुरू करते हैं, चलो अब तो शुरू करते हैं। तो इसको हम लोग English में क्या कहेंगे? Let's start the party, let's start the party, let's start the party. Okay, next है या किसका फ़ोन है। ओके, मान लीजिए आप कहीं पे हैं और आपके सामने किसी का फ़ोन रखा हुआ है और आपको मालूम नहीं है, तो आप उससे पूछ सकते हैं किसका फ़ोन है, ठीक है ना। तो इसको English में कैसे कहेंगे? Whose phone is this, whose phone is this, कैसे कहेंगे? Whose phone is this. Okay, last है हमारा बिजली चली गई, बिजली चली गई। अभी बहुत तूफान आंधी के समय आता है, तूफान आंधी में बिजली चली जाती है, तो हम लोग इसको जनरल ये वाक्य है, इसको कैसे कहेंगे? The power has gone off, power has gone off, power has gone off. Okay, चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, गुस्सा थूक दो। गुस्सा थूक दो। जब हम कभी किसी से नाराज़ रहते हैं तो हम उसको मनाने के लिए कह सकते हैं गुस्सा थूक दो। तो इसको english में कैसे कहेंगे? Spit away the anger, spit away the anger, please spit away the anger, गुस्सा थूक दो, spit away the anger. Okay, next हमारा ट्वेल्व, वह बहुत मासूम है। वो कितना मासूम है ना, उसका फेस कितना मासूम है, वो कितना मासूम लड़का है, वो कितना मासूम लड़की है, कहते हैं ना। तो इसको कैसे कहेंगे? He is very innocent, he is very innocent. Okay, next है, यह शर्ट फटी हुई है। तुमने ये जो शर्ट पहना है ये तो शर्ट फटी हुई है, प्लीज़ इसको नहीं पहनो, ठीक है ना। तो ये शर्ट, यह अगर हम कोई ड्रेस पहनते हैं, चाहे वो ड्रेस हो या कुछ भी जो भी पहनते हैं, अगर वो फटी है तो हम लोग उसके बारे में बोलते हैं ये तो फटा हुआ है। तो इसको english में कैसे बोलेंगे? यह शर्ट फटी हुई है, this shirt is torn, this shirt is torn, this shirt is torn. Okay, next, यहाँ से बस स्टॉप कितनी दूर है? जब हम कोई प्लेस में जाते हैं और वहाँ कोई अनजान प्लेस में जाते हैं और वहाँ हम उसके वो उस प्लेस के बारे में हमें कुछ नहीं पता और किसी से हम पूछते हैं कि बस स्टॉप कितनी दूर है या रेलवे स्टेशन कितनी दूर है या यहाँ ऑटो कहाँ मिलेगी, ऐसे कुछ हम पूछते हैं कि रेलवे स्टेशन कहाँ है, कितनी दूर में है, बस स्टॉप यहाँ से कितनी दूर में है, तो इसको english में कैसे कहेंगे? How far is the bus stop from here, how far is the bus stop from here. यहाँ से बस स्टॉप कितनी दूर है? How far is the bus stop from here. Okay, next है, मैंने इसके बारे में सुना है। मैंने इसके बारे में सुना है। जब अगर आप अपने साथी संबंधी या किसी भी रिलेशन को या कुछ भी जान, जब भी आप किसी अपने नोन पर्सन को ये कुछ बताते हैं किसी भी न्यूज़ के बारे में, तो वो अगला क्या कहता है, या तो मुझे पता है, ये तो मैंने सुना है, ऐसा हाँ ऐसा हुआ है, हाँ ये तो मैंने सुना है, मेरे भी सुनने में आया है। तो इसको हम लोग english में कैसे कहेंगे? I have heard of it, I have heard of it, I have heard of it. Okay, मैंने भी ऐसा कुछ सुना है। फिर बहुत सारे लोग हैं, मैं वहाँ नहीं जाऊँगी, वहाँ कितने सारे लोग हैं, मैं मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मैं वहाँ नहीं जा सकती, बहुत सारे लोग हैं, वो देखो कितने सारे लोग हैं, कहते हैं ना। तो इसको english में there are a lot of people, there are a lot of people, क्या होगा? There are a lot of people. Okay, चलिए नेक्स्ट देखिए, क्यों झूठ बोल रही हो? जब हम किसी से कुछ कहते हैं और अगर हमें वो चीज़ समझ में नहीं आता, हमें लगता है नहीं ये झूठ बोल रही है, हम ये सब बोलते हैं कि क्यों झूठ बोल रही हो, ओके, या क्यों झूठ बोल रहे हो, तुम क्यों झूठ बोल रहे हो, ठीक है ना। तो हम इसको english में कैसे कहेंगे? Why are you telling a lie, why are you telling a lie, ठीक है ना, कैसे कहेंगे? Why are you telling a lie.
नेक्स्ट है आगे बढ़िए, आगे बढ़िए, ठीक है ना। जब हम कोई भीड़ भाड़ में हैं और हमें आगे जाना है, बहुत भीड़ है, ठीक है, तो हम आगे, अपने आगे वाले को क्या कहते हैं, प्लीज़ भाई साहब थोड़ा आगे बढ़िए ना, प्लीज़ बहन थोड़ा आगे बढ़िए ना। तो इसको english में कैसे कहेंगे, go ahead, go ahead, okay. क्या कहेंगे, गो अहेड, ओके। नेक्स्ट है हमारा, मैं बहुत खुश हूँ, आज मैं बहुत खुश हूँ, मैं आज, मुझे आज मज़ा आ गया, आज मैं बहुत खुश हूँ। तो इसको कैसे बोलेंगे, I am very happy, I am very happy, okay. Next है, लास्ट है हमारा, आप कब लौटेंगे। जब कोई जाते हैं हमारे घर के कोई भी फैमिली मेम्बर्स कहीं दूर जाते हैं या कहीं भी किसी दो तीन दिन के लिए जा रहे हैं या चार पाँच दिन या वन वीक कभी भी कहीं जाते हैं, तो हम उनसे पूछते हैं कि आप कब लौटेंगे, पूछते हैं ना, आप कब लौटिएगा, आप कब लौटेंगे। तो इसको english में कैसे कहेंगे, when will you come back, when will you come back, okay, when will you come back, okay. हम लोग क्या किए, daily use sentences किए, twenty daily use sentences, okay. तो हम लोग इसको अपने डेली लाइफ में यूज कर सकते हैं। जब भी हम कभी छोटे-छोटे वाक्य बोलते हैं हिंदी में तो इसको english में हम कह सकते हैं और सामने वाले के सामने हम इम्प्रेशन अपना बना सकते हैं। तो धीरे-धीरे अगर आप practice कीजिएगा तो आप डेफिनेटली english बोलने लगिएगा। तो प्लीज़ इसको सुनकर practice कीजिए। आप कभी भी कोई छोटी, आपको ये कोई कोई वाक्य इसमें छोटी लग रही है, सोचते होंगे कि ये तो बहुत ईजी है, लेकिन हाँ ईजी है, लेकिन आप इसको, इस ईजी सेंटेंस को आप अपनी लाइफ में कितना यूज करते हैं, आप यूज करते हैं। जहां आपको अगर बोलना रहता है कि गुस्सा थूक दो या तुम झूठ बोल रही हो या आगे बढ़िए, क्या आप इसको english में कहते हैं? नहीं ना। तो इसको english में कहिए, practice कीजिए, ओके। तो I hope you like this video, आपको अच्छा लगा हो। और प्लीज़ नेक्स्ट हम लोग वीडियो में इससे भी अच्छे sentences लाएंगे कि अपने घर में किस तरह english में बात करनी चाहिए, छोटे बच्चों से कैसे करनी चाहिए, अपने बाकी फैमिली मेम्बर्स से कैसे बोलनी चाहिए, ठीक है ना। तो प्लीज़ हमारा नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा। Okay, thank you very much.